और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज आश्विन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि और मंगलवार का दिन है। सप्तमी तिथि आज शाम छः बजकर सोलह मिनट तक रहेगी, उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी। जैसे कि मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि बीते 20 सितंबर से श्राद्ध शुरू हो चुके हैं, जो कि 6 अक्टूबर को समाप्त होंगे। चूँकि श्राद्ध कार्य दोपहर के समय किए जाते हैं और आज दोपहर के समय सप्तमी तिथि रहेगी, लिहाजा आज सप्तमी तिथि वालों का श्राद्ध किया जाएगा, यानी कि आज उन लोगों का श्राद्ध किया जाएगा जिनका स्वर्गवास शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि को हुआ हो। इस दिन श्राद्ध करने वाले व्यक्ति को महान यज्ञों के बराबर पुण्य मिलता है और वह श्रेष्ठ विचारों का धनी होता है। याद दिला दूं कि बीते 21 सितंबर को हमने ये भी चर्चा की थी कि श्राद्ध के दौरान पड़ने वाले नक्षत्रों के हिसाब से भी श्राद्ध करके लाभ पाया जा सकता है। और आज मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। मृगशिरा नक्षत्र में श्राद्ध करने वाले व्यक्ति के अंदर अच्छे गुणों का विकास होता है, साथ ही उसकी तरक्की होती है। तो ये थी चर्चा आज सप्तमी श्राद्ध और मृगशिरा नक्षत्र के दौरान किए जाने वाले श्राद्ध की। और अब बात करते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज सुबह सूर्योदय से लेकर शाम छः बजकर सोलह मिनट तक द्विपुष्कर योग रहेगा। बता दूं कि द्वितीया, सप्तमी या द्वादशी तिथि हो और रविवार, मंगलवार या शनिवार का दिन हो और मृगशिरा, चित्रा या धनिष्ठा नक्षत्र, इनमें से कोई भी वार, तिथि और नक्षत्र एक साथ पड़ते हैं तो द्विपुष्कर योग बनता है, यानी कि किए गए काम का दुगना फल मिलता है। आज मंगलवार का दिन है, सप्तमी की तिथि और मृगशिरा नक्षत्र है, लिहाजा आज द्विपुष्कर योग है। माना जाता है कि द्विपुष्कर योग में कोई भी कार्य करने से उस कार्य को दो बार करने का सौभाग्य प्राप्त होता है और द्विपुष्कर योग के दौरान की गई कोशिश का फल भी हमें दोगुना होकर प्राप्त होता है। तो उम्मीद है कि आप भी द्विपुष्कर योग का लाभ जरूर उठाएंगे और थोड़ी सी मेहनत करके ही आज दुगना फल प्राप्त करेंगे। ये थी चर्चा द्विपुष्कर योग की। और अब बात करते हैं मृगशिरा नक्षत्र की। आज रात आठ बजकर चौवालीस मिनट तक मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से मृगशिरा पांचवा नक्षत्र है। मृगशिरा का अर्थ है हिरन का सिर। इसी के आधार पर मृगशिरा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह भी हिरन के सिर को ही माना जाता है। मृगशिरा नक्षत्र व्यक्ति की चंचल, कोमल, सौम्य और कल्पनाशील स्वभाव की विशेषताओं को प्रदर्शित करता है। वनस्पतियों में इस नक्षत्र का, मृगशिरा नक्षत्र का संबंध कत्थे के पेड़ से, खैर के पेड़ से बताया गया है। बता दूं कि खैर के पेड़ की लकड़ियों से ही कत्था भी बनाया जाता है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म मृगशिरा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आज खैर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए और हाथ जोड़कर नमस्कार करना चाहिए। ये भी बता दूं कि आज उन लोगों को कत्था खाने से भी बचना चाहिए जिनका जन्म मृगशिरा नक्षत्र में हुआ हो या जिनके परिवार में आज श्राद्ध हो। आज ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी और आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। देखो, जिनका जन्म मृगशिरा नक्षत्र में हुआ है उनको कभी भी कत्था नहीं खाना चाहिए। अगर पान भी खाना है तो केवल चूने का पान खाइए, कत्था मत लगाइए उसमें।
तो ये थी चर्चा आज द्विपुष्कर योग, सप्तमी श्राद्ध और मृगशिरा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं कल यानी कि 29 सितंबर को माता महालक्ष्मी व्रत के समापन की। कल इस व्रत को किस प्रकार पूर्ण किया जाएगा, उसकी उचित विधि क्या है, इस सब की चर्चा हम आज ही करेंगे ताकि कल की सारी तैयारी आप आज ही कर सकें। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं माता महालक्ष्मी व्रत के महत्व के बारे में। याद दिला दूं कि जो व्यक्ति माता महालक्ष्मी के 16 दिवसीय व्रत करके माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अर्चना करता है और उनके मंत्रों का उच्चारण करता है, उसे अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। उसके घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं होती और हमेशा सुख समृद्धि और खुशहाली बनी रहती है। साथ ही व्यक्ति को अपने हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। बता दूं कि जो लोग इस बार माता महालक्ष्मी का व्रत न कर पाए हों, वो लोग अगले साल आने वाले साल में इस व्रत का पालन करके सब चीज़ों का लाभ अवश्य उठाएं। या अभी तक नहीं कर पाए तो लास्ट डे कर लीजिए। तो ये कल तो लास्ट डे है ना, एक दिन कर लीजिए। तो ये थी चर्चा कल के दिन पूर्ण होने वाले माता महालक्ष्मी व्रत की। और अब जान लेते हैं कि कल अगर आप कल आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो कल के लिए आपको दो सूप चाहिए। सूप तो जानते हैं जैसे पछोरा जाता है। दो सूप, सोलह मिट्टी के दिए, प्रसाद के लिए सफ़ेद बर्फी, फूलमाला, तारों को अर्घ देने के लिए यथेष्ट पात्र, सोलह गांठ वाला लाल धागा और सोलह चीज़ें। हर चीज़ सोलह की गिनती में होनी चाहिए, जैसे सोलह लौंग, सोलह इलायची या सोलह सुहाग के सामान, सोलह सोलह होना चाहिए। और अब बात करते हैं पूजा विधि के बारे में। देखिए, पहले दिन महालक्ष्मी जी की पूजा सुबह के समय हुई थी, जबकि कल व्रत के आखिरी दिन शाम के समय देवी माँ की पूजा होगी। कल समापन पूजा विधि के दौरान सबसे पहले अपने हाथ में वही सोलह गांठ वाला लाल धागा बांध लीजिए जो आपने व्रत के पहले दिन बांधा था। अब माता महालक्ष्मी के आगे सोलह देसी घी के दीपक जलाइए और धूप दीप से देवी माँ का पूजन करें। फिर एक सूप में सोलह चीज़ें सोलह सोलह की संख्या में रखकर उसे दूसरे सूप से ढक दें और उसे माता के निमित्त दान करने का संकल्प करें। संकल्प के लिए मंत्र पढ़ें, क्षीरोदार्णव संभूता लक्ष्मी चंद्र सहोदरा। हे क्षीर सागर से उत्पन्न चंद्रमा की सगी बहन माता महालक्ष्मी, मैं ये सब कुछ आपके निमित्त दान करूंगा। इस प्रकार संकल्प लेकर उस सूप को वहीं रखा छोड़ रहने दीजिए। अब दीपक में ज्योति जलाकर माता महालक्ष्मी के मंत्र का जाप करिए। मंत्र आप जानते हैं, ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्म्यै नमः। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्म्यै नमः। आप पूजा से पहले ही इस मंत्र का अपनी इच्छानुसार संख्या में संकल्प लेकर रखिए। फिर जैसा आपने संकल्प लिया हो उसके हिसाब से मंत्र जाप करिए। संकल्प मतलब मैं इतने मंत्र जपूंगा या इतने जपूंगा या इतने जपूंगा, दैट इज कॉल्ड संकल्प। जप के बाद माता महालक्ष्मी की आरती कीजिए और उन्हें सफ़ेद मिठाई का भोग लगाइए।
इस तरह पूजा के बाद तारों को जल से अर्घ्य दीजिए और आरती कीजिए। इसके बाद अपने जीवन साथी का हाथ पकड़कर उत्तर दिशा की ओर मुंह करके तीन बार पुकारिए, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ, हे माता महालक्ष्मी मेरे घर आ जाओ। इस प्रकार तीन बार पुकारिए। इसके बाद जो व्रती हैं वो अपने लिए और माता महालक्ष्मी के लिए अलग-अलग थाली में भोजन निकालिए। अगर आप विवाहित हैं और पति पत्नी दोनों ने व्रत किया है तो देवी माँ और अपने साथ-साथ अपने जीवन साथी के लिए भी थाली में भोजन निकालिए। साथ ही हो सके तो माता महालक्ष्मी के लिए चांदी की थाली में भोजन निकाल कर रखिए। भोजन करने के बाद अपनी थालियां उठा लीजिए, लेकिन माता की थाली को वहीं किसी दूसरी ढाली से ढककर छोड़ दीजिए। अगले दिन सुबह माता के लिए निकाली थाली का भोजन आप किसी गाय को खिला दें और सूप में रखा हुआ दान का सामान किसी लक्ष्मी मंदिर में दान कर दें। इसके अलावा सोलह गांठ वाले धागे को अपनी तिजोरी में संभाल कर रख लें। इससे आपके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी और हर प्रकार से आपके घर परिवार की समृद्धि ही समृद्धि होगी। देखिए, एक बात बता दूं, आप जब भोजन निकाल रहे हैं अपने लिए और अपने जीवन साथी के लिए और माता के लिए, तो एक तो दो बार परसना चाहिए, मतलब एक बार निकाल दिया, कुछ देर बाद फिर भोजन कराइए उनको और दीजिए, उसी में थोड़ा सा और बढ़ाइए। कुछ नहीं बढ़ाना है तो खीर ही बढ़ा दीजिए, कुछ बढ़ा दीजिए, जो आपको रुचि हो बढ़ा दीजिए। और दूसरे, अगर आपने पूरी भक्ति के साथ पूरी श्रद्धा से व्रत किया है तो अगले दिन वो ढकी हुई थाली जब आप खोलेंगे तो थाली में परिवर्तन आपको दिखाई देगा, ये निश्चित है। श्रद्धावान लभते, जिसको श्रद्धा होती है उसे लाभ अवश्य होता है, माता उस पर कृपा अवश्य करती है। कराओ माता को भोजन, पाओ सुख। तो ये थी सारी चर्चा कल के दिन माता महालक्ष्मी के सोलह दिवसीय व्रत के समापन की विधि के बारे में। इसके साथ ही कल माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए किस राशि वालों को किस चीज़ से हवन करना चाहिए, ये मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। मेष राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कमल के ताजे फूल या सूखे फूलों को जल में भिगोकर हवन करना चाहिए। वृष राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कल मधु यानी शहद, घी और शक्कर से युक्त बेल के फलों से, बेल की गिरी से होम करना चाहिए। मिथुन राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कल घी में दूर्वा भिगोकर होम करना चाहिए। और कर्क राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए चावल से होम करना चाहिए। और सिंह राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कल घी में गिलोय डुबोकर होम करना चाहिए। कन्या राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कल घी में मदार की लकड़ी डुबोकर होम करना चाहिए।
और तुला राशि वालों, आपको कल काली मिर्च, जीरा, सूखे नारियल की गिरी से युक्त गुड़ और घी में पके हुए पुओं का होम करना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों, आपको माता महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए कल घी से युक्त नंद्यावर्त के पुष्पों, पीली सरसों और लक्ष्मी वल्ली से हवन करना चाहिए। अगर आपको सारी चीजें न मिले तो इनमें जो भी चीज मिले उससे हवन कर लीजिए। धनु राशि वालों, आपको कल सफेद तिल से होम करना चाहिए। मकर राशि वालों, आपको कल गुड़ मिश्रित जौ, तिल और चावल से होम करना चाहिए। कुंभ राशि वालों, आपको कल घिसे हुए नारियल की गिरी में घी मिलाकर होम करना चाहिए। और मीन राशि वालों, आपको कल दूध और चावल की खीर से होम करना चाहिए। तो ये थी चर्चा आज सप्तमी श्राद्ध, द्विपुष्कर योग, मृगशिरा नक्षत्र और कल पूर्ण होने वाले माता महालक्ष्मी के व्रत की। इसके बारे में विस्तृत चर्चा हम कल भी करेंगे। उम्मीद उम्मीद है कि आप इस चर्चा का पूरा पूरा यानी भरपूर लाभ उठाएंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।